ये घटना अभी कुछ एक दिनों पहले की ही है, जब एक व्यक्ति पुलिस वालों के पास फ़ोन करता है और ये बात कहता है कि जनाब अभी अभी कुछ एक देर पहले ही मैं चाय की एक टपरी पर चाय पी रहा था और उसी टाइम एक व्यक्ति वहाँ पर आता है उस चाय की टपरी पर और वहाँ पर आकर वहाँ पर बैठे काफ़ी सारे लोगों को ऐसी ऐसी बातें बता रहा था जो कि हमारे प्रदेश में पिछले काफ़ी दिनों से घट रही हैं। दरअसल ये आदमी थोड़ा पागल टाइप का तो लग रहा है, लेकिन अगर इसके सिर के बालों को देखा जाए, इसके हुलिये को देखा जाए, तो ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि आपने एक दो दिन पहले वो स्केच जारी किया था। और ये बता रहा है कि यहाँ पर जो पिछले काफी दिनों से लगातार महिलाओं का कत्ल हो रहा है, उन्हें करने वाला कोई और नहीं जबकि मैं ही हूँ। यहाँ पर बैठा कोई भी व्यक्ति इसकी बातों पर ध्यान नहीं दे रहा है, लेकिन मुझे जब इसका हुलिया नजर आता है तो मुझे याद आ गया कि कुछ एक दिनों पहले ही पुलिस वालों ने कुछ एक इसी तरीके का एक स्केच जारी भी किया है। मैंने इसकी सारी की सारी बातों को रिकॉर्ड कर लिया है, वो भी मैं आप लोगों के पास भेज रहा हूं। तो पुलिस वाले बिल्कुल ऐसा ही करते हैं, उसकी सारी की सारी बातों को अच्छे से सुन लेने के बाद उस व्यक्ति के पास जा पहुंचते हैं और वहां पर जाकर उसे गिरफ्तार कर लेते हैं। और पुलिस स्टेशन में लाकर जब पुलिस वाले इस व्यक्ति से बातें करनी शुरू करते हैं तो पुलिस वालों को पहली नज़र में तो जब उन्होंने पहली पहली बार उससे बातें करनी शुरू की तो पुलिस वालों को भी लगा कि शायद ये बंदा थोड़ा मंदबुद्धि है और यही कारण है कि ये कुछ इस तरह की बातें हम लोगों से कर रहा है। तो नॉर्मली वो लोग उससे बातें करने लगते हैं और धीरे धीरे कर जैसे जैसे वो बंदा अपने बारे में बताने लगता है, अपने किए गए कांडों के बारे में बताने लगता है, तो पुलिस वालों को पता चला कि जो पिछले काफ़ी महीनों से हमारे यहाँ यूपी के बरेली में जो कत्ल हो रहे थे उसके पीछे कोई और नहीं जबकि यही बंदा है, जो कि देखने में थोड़ा मंदबुद्धि लग रहा है, लेकिन असल में ये एक serial killer है। और ये था 35 साल का कुलदीप गंगवार। ये पुलिस वालों को बिना घबराए हुए सारी की सारे अपने कांडों के बारे में बता रहा था, सारी ही चीजें डिटेल से वो बता रहा था। जो भी पुलिस वाले पूछते बड़े ही आराम से उनके पास बैठकर बिल्कुल जैसे कि वो अपने यार दोस्तों को एक्सप्लेन कर रहा हो अपने कांडों के बारे में, ऐसे पुलिस वालों को अपनी हरकतों के बारे में बता रहा था। उसने पुलिस ऑफिसर्स को बताया कि जनाब सबसे पहला जो मेरा कत्ल था वो मैंने मई 2023 में किया था और उसके बाद 5 जून 2023 को फिर से मैंने एक महिला को अपना शिकार बनाया था। और इसी तरीके से लगातार जो जो कत्ल उसने जब भी किए थे उन सारे ही कत्ल के बारे में वो पुलिस वालों को बताता जा रहा था। और जिस तरीके से वो पुलिस वालों को अपने कत्ल के बारे में बता रहा था तो पहले बार में तो पुलिस वालों को भी विश्वास नहीं हुआ कि यार कोई बंदा इतने अच्छे तरीके से अपने ही कत्ल के बारे में बिना किसी जोर जबरदस्ती के ऐसे कैसे बता सकता है। लेकिन इस टाइम तो कुलदीप इस बारे में भी बता चुका था कि जनाब आखिरी जो मैंने कत्ल किया था वो 2 जुलाई 2024 को किया था और वो इस इस गांव की इस महिला के साथ हुआ था। और जब पुलिस वालों ने उससे पूछना शुरू किया कि अच्छा तुम इतना ही कुछ बता रहे हो तो ये भी बताओ कि तुमने आज तक कितने महिलाओं को अपना शिकार बनाया है। और फिर कुलदीप ने बताया कि जनाब करीबन नौ महिलाओं को मैंने आज तक मार डाला होगा और जो आखिरी वाली थी वो तो अभी कुछ एक दिनों पहले ही मैंने निपटाई है। और इसके अलावा अपने किए गए कारनामों के ऊपर विश्वास दिलाने के लिए कुलदीप काफी सारी ऐसी चीजें उन महिलाओं की अपने पास लिए हुए था जिसे कि देखकर पुलिस वालों को पूरे तरीके से विश्वास हो गया कि इन कत्लों के पीछे कोई और नहीं जबकि यही सन की व्यक्ति है। दरअसल उसने जिस भी महिला को जाकर मारा था, जब महिला ने अपनी जान गंवा दी थी तो वो एक ट्रॉफी के तौर पर कुछ एक सामान उसके पास से ले लिया करता था। भले ही कुछ भी उसे मिलता, उसे इस बात से कोई मतलब नहीं था कि उसके हाथ क्या लग रहा है। काफी सारी महिलाएं ऐसी मौजूद थी जिनके पास से उसने उसके गहने ले लिए थे, लेकिन बहुत सारी महिलाएं तो ऐसी भी थी जिनके पास उस टाइम कोई सामान नहीं था, जिसके चलते उसने उनकी बिंदियों को ही उतार लिया। एक महिला तो ऐसी भी मौजूद थी जिसका कि उसने आधार कार्ड ले लिया था और एक महिला के पास आधार कार्ड भी नहीं था, टिक्की बिंदी भी उसने नहीं लगा रखी थी, तो उसने उसके ब्लाउज का एक छोटा सा हिस्सा काट लिया और उसे ही लेकर वो अपने घर पर चला गया था। और इन सारी ही चीजों के बारे में बड़ा ही कंफर्टेबल होकर वो पुलिस वालों के साथ बैठकर जैसे कि वो अपने यार दोस्तों को ये कहानी सुना रहा हो, वो सारी ही बातें बता रहा था। और उसके बाद पुलिस वाले भी लगातार पूछते जा रहे थे कि उसने ये कत्ल क्यों किए, कहाँ पर किए, किस तरीके से किए। और इसी तरीके से जब उसने सारे के सारे सामान को पुलिस वालों को लौटा दिया था तो पुलिस वालों ने पूछना शुरू किया कि तुमने इन महिलाओं को आखिरकार मार क्यों दिया। तो उसने बताना शुरू किया कि जनाब मैं इनके पास गया था, मैंने इन्हें फिजिकल रिलेशन बनाने का ऑफर दिया था, लेकिन ये सारी ही महिलाएं इन सारी ही चीज़ों से इनकार कर देती हैं। वो उल्टा मुझे गालियां देने लगी थी, काफ़ी भला बुरा वो मुझे बोलने लगी थी और यही कारण था कि मुझे गुस्सा आ गया और उसके बाद मैंने उन सभी को मार डाला। और उसके बाद पुलिस वालों ने एक नया सवाल उसके सामने रखा कि जिन जिन महिलाओं को तुमने मारा है उनकी उम्र 45 साल से 60 साल के बीच की थी और तुम सिर्फ और सिर्फ इन बूढ़ी महिलाओं को इस तरीके से फिजिकल रिलेशन बनाने के ऑफर क्यों दे रहे थे और इन्हें ही अपना शिकार क्यों बना रहे थे। तो उसके बाद कुलदीप ने बताना शुरू किया कि जनाब मैं तो मेरी माँ से बदला लेना चाहता था, लेकिन उनसे मैं बदला नहीं ले पाया, जिसके चलते मैं इनकी उम्र की जो भी यहाँ पर महिलाएं घूमा करती थी उनके साथ बदला ले रहा था। तो अब पुलिस वालों के दिमाग में अभी भी काफ़ी सारे सवाल थे। तो सबसे पहले तो उन्होंने यही बात पूछनी शुरू की कि किस तरीके से तुम इन महिलाओं की जान लेते थे, जिसके तौर पर उसे जंगल में लेकर जाया जाता है और वहां पर एक नकली डमी उसे दे दिया जाता है। नकली डमी के ऊपर यह बात कही जाती है कि किस तरीके से तुम उन महिलाओं की जान लिया करते थे, क्या तुम इस डमी के साथ वो सब करके दिखा सकते हो। तो उसके बाद कुलदीप ने कहना शुरू किया कि जनाब सबसे पहले आप ये बात बताइए कि आप इसे कपड़े कौन से पहनाने वाले हैं। तो अब पुलिस वाले फिर से कंफ्यूज और उन्होंने ये बात कही कि कपड़ों से तुम्हारा क्या मतलब है। तो कुलदीप ने बताना शुरू किया कि जनाब अगर आप इसे धोती पहनाएंगे तो मैं इसे धोती के जो पल्लू है उससे इसका गला घोट दूंगा और उसके बाद इसकी जान मैं ले लूंगा, और अगर आप इसे सूट पहनाएंगे तो उसके दुपट्टे से इसका गला घोट कर मैं इसे मार डालूंगा। तो पुलिस वालों ने उसे कपड़े पहना दिए और उसके बाद कुलदीप ने उसके पल्लू से उसका गला घोट दिया और उसके बाद उसके राइट साइड में उसी पल्लू से एक गांठ लगा दी। और जैसे ही ये गांठ लगी तो पुलिस वाले पहचान गए कि जितने भी महिलाएं अभी तक हमें मृत अवस्था में मिली हैं उन सभी के गले पर बिल्कुल इसी तरीके की एक गांठ लगी हुई थी। तो अब पुलिस वालों को पता चल चुका था कि हमारे सामने वो serial killer है जो कि पिछले करीबन एक साल से यहाँ पर मौजूद बरेली की महिलाओं को तंग कर रहा था। लेकिन अभी भी पुलिस वालों के जो दिमाग में काफी सारे सवाल थे वो ये थे कि तुमने इन महिला को मार तो डाला, फिजिकल रिलेशन बनाने के लिए तुमने इन्हें ऑफर दिया था, इन्होंने मना किया, तुमने इन्हें मार डाला, ये सारी चीजें तो समझ आ रही हैं, लेकिन जो जो महिलाएं हमें मृत पाई गई थी उनमें से तो किसी के साथ भी रेप वगैरह नहीं हुआ था, तो इसका क्या कारण है? तो कुलदीप ने कहना शुरू किया कि जनाब मैं उन्हें ऑफर दिया करता था, मैं उनका रेप नहीं करना चाहता था। जो महिला इस बात के लिए मान जाती मैं उन्हें जिंदा छोड़ देता और जो भी महिला मना कर देती मैं उसे मार दिया करता था। मैं यहाँ पर रेप करने के लिए नहीं आया था, जबकि उनकी इच्छा से उनके साथ फिजिकल रिलेशन बनाने के लिए आया था। और उसके बाद अब पुलिस वालों को ये कंफ्यूजन था कि ठीक है, तुमने इतनी सारी महिलाओं को बड़े ही बेरहमी से मार डाला, इसके बारे में तुमने हमें अच्छे से बता दिया है, लेकिन अब तुम करीबन 35 साल के हो चुके हो, अब जाकर तुमने ये serial killer वाला काम शुरू क्यों किया, अब तक तुमने क्यों नहीं किया, और अचानक से तुम्हारी जिंदगी में ऐसा क्या हो गया कि तुमने इन सारे ही कांडों को इस टाइम अंजाम देना शुरू कर दिया। और उसके बाद कुलदीप ने अपनी पूरी ही कहानी डिटेल से पुलिस वालों को बतानी शुरू की। उसने बताया कि जनाब जब मेरा जन्म हमारे परिवार में हुआ था तो मेरे माता-पिता इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश थे, लेकिन मेरे पिता के दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा था कि मेरे जन्म के कुछ एक दिनों बाद ही उन्होंने मेरी माँ को तो तलाक नहीं दिया था, जबकि वो दूसरी शादी करके अपनी एक नई पत्नी ले आते हैं और उनकी जो वो नई पत्नी आई थी वो मेरे ऊपर भी अत्याचार किया करती थी, मेरी माँ के ऊपर भी अत्याचार किया करती थी और इन सारी ही चीज़ों को आराम से बैठकर मेरा पिता देखा करता था। मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा इस टाइम हो जाया करता था, 2-3 साल का मैं हुआ करता था, इतनी ज़्यादा मुझे समझ थी नहीं, जिसके चलते वो मेरी नई माँ जो थी वो मेरे ऊपर काफ़ी ज़्यादा अत्याचार किया करती थी। और उसके बाद जैसे जैसे मैं बड़ा होता हूँ तो उनके टॉर्चर का जो लेवल था वो भी लगातार बढ़ता चला जाता है। और यही कारण है कि आज के टाइम में काफ़ी सारे लोग तो मुझे तनकी, पागल और पता नहीं क्या-क्या कहते हैं। मुझे तो यही लगता है कि जो आज के टाइम में मैं अच्छे से किसी के साथ बर्ताव नहीं कर पाता हूँ, इसका कारण भी मेरी नई माँ ही थी। उन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर किया, काफ़ी ज़्यादा छोटा उस टाइम हुआ करता था, मुझे ज़्यादा चीज़ें तो उस टाइम की याद नहीं हैं, लेकिन जो जो चीज़ें मुझे याद हैं उन सारी ही घटनाओं को याद करके आज भी मेरा दिमाग हिल जाता है, मैं घबरा जाता हूँ, मुझे पसीने आने लग जाते हैं और हर एक व्यक्ति से मुझे डर लगने लगता है। और जैसे ही मैं बड़ा होता हूँ तो मेरी शादी करवा दी जाती है। मेरी पत्नी मेरे साथ काफ़ी दिनों तक रहती है, लेकिन उसके बाद पता नहीं उसे भी क्या हुआ, वो भी मुझे पागल सनकी कहते हुए मुझे अकेला छोड़कर चली जाती है। और उसके बाद मैं काफ़ी ज़्यादा अंदर तक दहल जाता हूँ कि ये सारी की सारी महिलाएँ बिल्कुल ऐसी ही होती हैं। मेरी माँ को इन्होंने बिल्कुल भी नहीं बख्शा, मेरे को उन्होंने नहीं बख्शा और आज के टाइम में मैं बिल्कुल अकेला रह चुका था। मेरी पत्नी मुझे छोड़कर जा चुकी थी, मेरी नई माँ ने मुझे घर से निकाल दिया था और इस टाइम जो मेरी बहन थी मैं उनके घर पर जाया करता था, उनके घर पर चला जाता, कभी मेरी दूसरी बहन के घर पर चला जाता और मेरी ज़्यादातर ज़िंदगी बिल्कुल यूं ही घूमने फिरने में बीत रही थी। और मैं अपनी माँ से तो बदला नहीं ले पाया, लेकिन उनकी उम्र की जो भी महिला मुझे दिखाई दिया करती थी उनकी सेम एज ग्रुप की, तो मुझे उसे देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आया करता था और मैं अपनी फैंटेसी किस तरीके से उनके ऊपर उतार सकता हूँ, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में मैं सोचा करता था। और दूसरी तरफ अगर मेरी वाइफ मुझे छोड़कर जा चुकी थी तो मुझे अब अपना अकेलापन भी दूर करना था, जिसके तौर पर मैं ऐसी ही महिलाओं के पास आ जाया करता था और उन्हें फिजिकल रिलेशन बनाने का ऑफर दिया करता था। जो जो महिलाएं मान जाया करती थी मैं उनके साथ वही सारे काम करके जो कुछ मैं, मैं करना चाहता था उन्हें यूं ही छोड़ दिया करता था। लेकिन जो भी महिला मुझे मना करती तो मुझे उसमें मेरी माँ दिखाई दिया करती थी कि ये वही महिला है जिसने कि मेरे ऊपर काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर किए हैं, मेरी पूरी ही ज़िंदगी बर्बाद कर दी, जिसके चलते मैं उसे बड़े ही बेरहमी से वहीं पर मार डाला करता था। और यही मेरी सारी की सारी कहानी थी। नॉर्मली तौर पर मुझे कोई काम नहीं हुआ करता था, हमेशा मैं अकेला ही चला करता था, कहीं पर भी मैं चला जाया करता था, मेरा कोई फिक्स नहीं था कि मुझे इसी जगह पर जाना है। और आम तौर पर मैं उन जगहों से गुजरा करता था जहां से कोई भी ज़्यादातर आया जाया नहीं करता था और गांव की महिलाएं शॉर्टकट लेने के लिए उन जगहों से गुजरा करती थी। रास्ते में जो कोई भी महिला मिलती तो मैं उसे ऑफर देता और उसके बाद अगर वो मान जाती तो ठीक है, नहीं तो मैं उसे इसी तरीके से मार डालता और उसके बाद एक ट्रॉफी के तौर पर उनके पास से वो एक सामान ले लिया करता था। बिल्कुल इसी तरीके से उसकी ज़िंदगी बीत रही थी। सारे ही लोगों को वो लगातार बताता जा रहा था, उसने किसी से कुछ भी नहीं छिपाया। हाँ, वो बात अलग है कि वो लोग उसे पागल समझा करते थे और यही कारण था कि उन्होंने कभी भी उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया। लेकिन आज पता नहीं क्या हुआ, आप लोग मेरे घर पर आते हैं, सीधा का सीधा आकर मुझे धप्पा कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर मुझे पकड़ कर ले आए। लेकिन पुलिस वालों ने इसे पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा मशक्कत की थी। इतना ज़्यादा आसान नहीं था इसे पकड़ना, क्योंकि इसे पकड़ने के लिए करीबन डेढ़ लाख मोबाइल नंबर ट्रेस किए गए थे।
अलग अलग टीमें, 22 टीमें लगाई थी। उसके साथ साथ इसको एक ऑपरेशन तलाश का नाम दिया था। एक वॉर रूम तैयार किया गया, उसमें पूरा डेटा फीड किया गया, बहुत सारे चार्ट्स तैयार किए गए। सीसीटीवी कैमरा, लगभग 1500 सीसीटीवी कैमरा की फुटेज हम लोगों ने देखी।
600 सीसीटीवी कैमरा नए इंस्टॉल किए गए इस एरिया में।
पिछले एक साल से पुलिस वाले इस serial killer का पीछा कर रहे थे और ये तो बड़े ही आराम से सड़कों पर घूम रहा था, लोगों को बताते हुए कि मैंने कितनी सारी महिलाओं की आज तक जान ली है। वो बात अलग है कि किसी ने भी इसके ऊपर विश्वास नहीं किया और ये इसी तरीके से आगे से आगे काफ़ी सारी महिलाओं की जान लेता रहा। इसे पकड़ने के लिए करीबन 100 पुलिस वालों को स्पेशल तौर पर इसी केस पर तैनात किया जाता है। टोटल 1500 सीसीटीवी कैमरे ऐसे मौजूद थे जिनकी सारी की सारी वीडियो को खंगाल दिया गया कि आखिरी टाइम में हो सकता है वो कातिल इनमें कैद हो गया हो, लेकिन इन सारी ही सीसीटीवी कैमरों से काम जब नहीं चला तो इसके अलावा 600 कैमरे और लगाए गए ताकि हो सकता है इनमें वो serial killer कैद हो पाए। और इसी तरीके से मुखबिरों की मदद से, काफ़ी सारे और गांव वालों की मदद से इसका एक स्केच तैयार किया जाता है कि ज़रूर ये बंदा हो सकता है, शायद इसने कत्ल किए होंगे, क्योंकि जहां पर भी इसे देखा जाता है आखिरी टाइम में लोग यही बताते हैं कि इस तरीके का एक बंदा यहाँ पर देखा गया था। तो उसका एक स्केच तैयार किया जाता है और उसके बाद ये बंदा वहाँ टपरी पर चाय पी रहा था और उसने उसकी ऐसी बातों को सुनकर जो कि वहाँ पर चाय पीने के लिए आए थे उन्हें वो बताने लगता है और इस तरीके से ये कातिल दरिंदा पकड़ा जाता है। और इसमें भी खास तौर पर चार पुलिस वाले ऐसे मौजूद थे जो कि दिन रात सिर्फ और सिर्फ इसी केस के ऊपर काम कर रहे थे। दिन हो चाहे रात हो, वो लगातार इस केस के ऊपर काम कर रहे थे और उन्हीं की मेहनत के बदौलत आखिरकार ये कातिल पकड़ा जाता है। पकड़े जाने के बाद भी वो बिल्कुल भी परेशान नहीं था कि अब पुलिस वालों ने उसे पकड़ लिया है, उसे जेल जाना पड़ेगा, हो सकता है उसे उम्र कैद हो जाए या फिर उसे फांसी हो जाए, जिसके चलते उसे इन सारी ही चीज़ों से कोई मतलब नहीं था। वो सिर्फ और सिर्फ जब पुलिस वाले उसे पकड़ कर लेकर जाते हैं और न्यूज़ मीडिया वाले उससे इंटरव्यू ले रहे थे तो एक पुलिस ऑफिसर के पास वो खड़ा था और दूसरी तरफ जब मीडिया वाले उससे सवाल पूछ रहे थे तो वो बड़े ही मजे से पुलिस ऑफिसर को हाथ लगाते हुए ये बात कहता है कि जनाब वो बंदा आपसे शायद कुछ पूछना चाहता है, जरा देख लीजिए वो कहना क्या चाहता है। और इसी तरीके से बड़े ही मुस्कुराते हुए वो हमेशा ही पुलिस वालों के साथ हर एक तहकीकात में उनकी मदद करता है। वैसे दोस्तों आप लोग इस केस के बारे में क्या कहना चाहेंगे और ख़ास तौर पर जो कुलदीप की ऐसी हालत थी, इस तरीके की उसकी कंडीशन थी, इसके पीछे किसका हाथ है, उसके पिता का, उसकी माँ का या फिर उसके खुद का, क्योंकि वो इन कांडों को खुद ही अंजाम दे रहा था। आप लोग इस केस के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी भी इसके ऊपर केस चल रहा है और किसी भी तरीके की अभी इसे सजा नहीं सुनाई गई है। आप लोग इस केस के बारे में क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर offbeat podcast को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरीके के काफ़ी सारे ट्विस्टेड केस मैं यहाँ पर लेकर आता रहता हूँ। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट आरुषि सोमा को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए ट्विस्टेड केस के साथ।